हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी कर्क राशि या कर्क लग्न है तो इस वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा बिना स्किप किए, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। जैसे आपने थंबनेल में पढ़ा कि ब्रह्मांड में बहुत बड़ी हलचल होने जा रही है। ब्रह्मांड में जो नवग्रह हैं वो अस्त व्यस्त हो रहे हैं, उनमें बहुत बड़ा परिवर्तन होने जा रहा है। अब 16 नवंबर से असली खेल चालू होने वाला है। क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है, और ये सबसे पहले हम समझेंगे कि ये क्यों लिखा गया कि ब्रह्मांड में बहुत बड़ी हलचल हो रही है, और इसके बाद हम जानेंगे इसका प्रभाव क्या होगा, और लास्ट में हम जानेंगे कि उपाय क्या करना चाहिए इन स्थितियों से बचने के लिए। साथ में इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं कि जो पूरे महीने, पूरे नवंबर के महीने में आप वीडियो देख रहे हैं अलग-अलग, तो उनका कोई वीडियो में बता रहा है कि बहुत अच्छा है, कोई बता रहा है कि ऐसी ऐसी समस्याएं आने वाली हैं, तो वास्तविकता में होने क्या वाला है ये भी हम सब जानेंगे। <clears throat> पूरे महीने का रिजल्ट एक साथ हम इसमें जानने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं ग्रहों की स्थिति कैसी है, क्या है, क्यों इतना बड़ा शब्द लिखा गया कि ब्रह्मांड में अस्त व्यस्त स्थिति बन रही है, ब्रह्मांड में हलचल होने वाली है बहुत बड़ी। क्योंकि देखिए, भगवान सूर्य जो हैं उनका भी परिवर्तन 16 नवंबर को होने वाला है। ये मंगल की राशि वृश्चिक राशि में आ जाएंगे। इसके बाद मंगल का खुद भी 16 नवंबर को परिवर्तन होने जा रहा है। चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा का सवा दो दिन में ही परिवर्तन होता रहता है। इसके बाद बुध की बात करें तो बुध 6 नवंबर को ही अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। बृहस्पति की बात करें तो राहु और केतु के गिरफ्त से अब बृहस्पति मुक्त होने वाले हैं, हो चुके हैं 30 अक्टूबर 2023 को, अर्थात नवंबर ही लग गया। तो अब देवगुरु बृहस्पति भी ये चांडाल योग से मुक्त हो गए हैं। देवगुरु बृहस्पति आपको देना तो बहुत कुछ चाहते थे, परंतु क्या था, वो चांडाल योग, योग से बंधे हुए थे, इसलिए वो चाह के भी कुछ नहीं दे पा रहे थे। फिर शुक्र की बात करें तो शुक्र 2 नवंबर को ही अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। और शनि अभी तक वक्री थे, अंश बल से भी कमजोर थे, अब ये मार्गी होने जा रहे हैं 4 नवंबर को ही। और साथ में देखा जाए तो राहु केतु का जैसे मैंने पहले ही बता दिया कि इनका 30 अक्टूबर को ही राशि परिवर्तन हो गया। तो नवग्रह, नौ के नौ ग्रह इस महीने नवंबर के महीने में सभी ग्रह एक साथ ही पूरा एक महीने के अंदर ही परिवर्तन करने जा रहे हैं। इसीलिए लिखा गया कि ब्रह्मांड में बहुत बड़ी हलचल है, क्योंकि जितने नौ के नौ ग्रह सब परिवर्तन, तो इसका बहुत बड़ा प्रभाव होने वाला है। आइए समझते हैं। तो आपके जीवन में अभी तक जो आपके करियर में समस्याएं आ रही थी, आप बहुत प्रयत्न कर रहे थे, जिनको जॉब नहीं मिला था वो बहुत प्रयत्न कर रहे थे, इंटरव्यू दे दे के थक गए पर जॉब नहीं मिल पाया, परंतु अब आपको जॉब मिलेगा। यदि आप जॉब पहले से कर रहे हैं तो यहाँ पर जो समस्याएं आ रही थी, लोग आपकी बुराई कर रहे थे, आपके विपरीत योजनाएं बना के आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश, बॉस का भी बहुत ज़्यादा दबाव पड़ रहा था, प्रेशर था, उससे भी अब छुटकारा मिलने वाला है। और साथ में आपके जो मान सम्मान में कमी आ रही थी, वहाँ पर भी अब मान सम्मान आपका बढ़ेगा। इसके अलावा देखा जाए तो आपके घर परिवार में भी कलह का माहौल जो बना हुआ था, तो कलह का माहौल भी अब दूर होने वाला है। और यदि पैतृक संपत्तियों को लेके समस्याएं थी तो वहाँ पर आपको विजय प्राप्त होने वाली है। आपके वाणी से लोग शत्रु बन जा रहे थे, तो अब यहाँ पर लोग अब मित्र बनने वाले हैं शत्रु की जगह। साथ में देखा जाए तो यात्रा करते समय भी कई तरह की समस्याएं आई, तो अब यात्रा सुखद रहेगी और यात्रा लाभदायक सिद्ध होने वाली है। माता पिता के स्वास्थ्य में यदि समस्याएं चल रही थी तो वहाँ से भी छुटकारा, उनको स्वास्थ्य लाभ होने वाला है। मित्रों का सहयोग नहीं मिल रहा था, लोगों का सहयोग नहीं मिल रहा था, तो अब लोगों का सहयोग प्राप्त होगा। साथ में जो बहुत ज़्यादा, जैसे मैंने पहले कहा कि बहुत ज़्यादा आपके शत्रु बन गए थे, ऐसा लग रहा था कि जैसे शत्रु हर दिन नए बन रहे हैं, तो अब शत्रु बाधा से भी मुक्ति मिलेगी। कई लोग कर्ज में जो डूबे हुए थे उनको कर्ज से भी मुक्ति मिलेगी। साथ में देखा जाए तो यहाँ पर रोगों की भी समस्याएं, कई सारे रोग आपको ग्रसित किए हुए थे, तो यहाँ से भी आपको अब छुटकारा मिलने वाला है। इसके अलावा देखा जाए तो बहुत ज़्यादा जो आपके मन में शंकाएं चल रही थी, बहुत ज़्यादा आप दाम्पत्य जीवन को लेकर भी चिंतित थे, तो यहाँ से भी अब आपको दाम्पत्य जीवन में प्रेम बढ़ेगा। पार्टनरशिप में यदि वाद विवाद चल रहा था, पार्टनर कहीं ना कहीं आपको धोखा दे रहा था, व्यापारी पार्टनर या तो जीवन पार्टनर, तो यहाँ से भी आपको पार्टनर का सहयोग मिलेगा। और व्यापारियों के लिए भी बहुत अच्छी स्थिति बन रही है, यहाँ धन लाभ की स्थिति व्यापारियों के लिए भी बन रही है।
क्योंकि शनिदेव अभी तक क्या थे, वक्री थे, अब मार्गी हो रहे हैं। हाँ, ये जरूर है कि साढ़े साती चल रही है तो उसका प्रभाव तो कहीं न कहीं रहेगा ही, परंतु ये जो गोचर की स्थिति वर्तमान में बन रही है ये आपके लिए कहीं ना कहीं लाभदायक है, पहले से बेहतर बन रही है। और सूर्य, मंगल और बुध, ये तीन ग्रह त्रिग्रही योग बन गया। यहाँ पर सूर्य और बुध बैठे हैं, बुधादित्य योग का निर्माण हो रहा है, साथ में सौर योग का निर्माण हो रहा है, साथ में यहाँ पर मैकेनिक योग का निर्माण और लंपट योग का निर्माण शुक्र और केतु एक साथ बैठ रहे हैं। तो लंपट योग बन रहा है शुक्र और केतु, शुक्र नीच अवस्था में। तो यहाँ पर समझने वाली बात है, आपने वीडियो शायद देखा होगा शुक्र की, तो वहाँ पर बताया जा रहा था कि कहीं ना कहीं आपको समस्याएं होंगी। बात तो ठीक है, क्योंकि शुक्र नीच जब हो जाएंगे तो संभव है दाम्पत्य जीवन या तो लव लाइफ में ज़्यादा समस्याएं, विपरीत के प्रति खासकर स्त्रियों से ज़्यादा समस्याएं। परंतु यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि केतु महाराज किसकी राशि में हैं, बुध की राशि में। और बुध और सूर्य का परिवर्तन जैसे मैंने बताया, और ये पंचम भाव में आपके चले जाएंगे, तो पंचम भाव में सूर्य अच्छी स्थिति में माने जाते हैं और साथ में बुध भी बढ़िया इनका स्थान ये माना जाता है, अर्थात कारक होते हैं बुध यहाँ पर। वैसे तो मूलतः देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में कारक होते हैं, परंतु बुध वाणी के कारक है, इसके लिए भी बुध को कारक माना गया है पंचम भाव का। तो इसीलिए यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि बुध हो या मंगल हो, तो ये सब अब कहीं ना कहीं आपको रिजल्ट अच्छा देंगे। और बुध की राशि में केतु बैठे हैं, इसलिए जब बुध अच्छी स्थिति में है तो केतु को मजबूरन अच्छे रिजल्ट देना पड़ेगा। वो चाहेंगे कहीं ना कहीं आपको नुकसान करवाएं शुक्र और केतु एक साथ बैठ के, परंतु ये आपस में जो है तो कुछ कर नहीं पाएंगे कितना भी कोशिश करें, क्योंकि बुध की स्थिति के अनुसार ही इनको चलना पड़ेगा। तो इसीलिए अब हम लास्ट में उपाय भी जानेंगे। तो जैसे आपने समझ लिया कि जो आठों के आठे आठों ग्रह, चंद्रमा का तो होता ही रहता परिवर्तन, तो चंद्रमा को भी ले लें तो नौ ग्रह। तो ये जो परिवर्तित स्थिति में चल रहे हैं, कोई राशि परिवर्तन, कोई वक्री मार्गी, ये सब चल रहा है, तो इसका जो प्रभाव है कहीं ना कहीं आपको बेहतर मिलेगा पहले से। आप महसूस करेंगे जैसे पहली स्थिति थी अभी तक, अब नवंबर में सुधरती हुई दिखाई देगी। और अब हम बात करें उपाय की, तो एक तो आपको हनुमान जी की आराधना करते रहना है और भगवान सूर्य को अर्घ जरूर दीजिए और सत्य के रास्ते में चलने की कोशिश करना चाहिए आपको। और एक जो आपके अंदर मूलतः आपका गुण है कि आ, लोगों के ऊपर बहुत जल्द बहुत जल्दी आप द्रवित हो जाते हैं, है ना। अर्थात द्रवित कैसे कि आपने किसी को दुख में देखा तो आप भी दुखित हो जाते हैं और चाहते हैं कि चलो ठीक है, मेरा एक बार आ, अच्छा हो या ना हो, पर सामने वाले का अच्छा हो जाए, मैं उसकी हेल्प कर दूं। तो ठीक है, हेल्प करना तो अच्छी बात है, परंतु अपना नुकसान ना हो जाए, वो आपका कहीं ना कहीं <laughs> कहा जाए तो ये शब्द थोड़ा मतलब आपको कहीं ना कहीं चूना लगा के ना चला जाए। ये शब्द थोड़ी सुनने में अटपटा लग रहा है, पर लोग कहीं ना कहीं यही करते हैं, आप लोगों का हित करते हैं और आपको चूना लगा देते हैं, तो इससे आपको बचना होगा, समझ रहे हैं। मतलब ठीक है, लोगों का हित करना चाहिए, लोगों का हित करना अच्छी बात है, परंतु उतना ही कि जितना हमारा नुकसान ना हो जाए, हमको कोई बेवकूफ़ ना बना दे। थोड़ा शब्द कड़वे तो लग रहे हैं, पर ये आप कमेंट करके बताइएगा कि क्या हाँ ऐसा होता है कि नहीं, लोग आपको धोखा देते हैं कि नहीं देते। आपकी हेल्प तो ले लेंगे, पर जब आपको ज़रूरत है कि कोई लोग हेल्प करें जिन्होंने आपकी हेल्प ली थी, वो फिर मुंह फेर लेते। तो अब मौका मिलने वाला है आपको कि आपका समय भी आ गया है। बस भगवान की आराधना करिए और जीवन में आगे बढ़िए, और कमेंट में जय सिया राम लिखना है, क्योंकि हनुमान जी तभी प्रसन्न होते हैं जब भगवान राम की आराधना की जाए। जहां भगवान, और लिखना नहीं है खाली, बोलना भी है आपको। जय सिया राम बोलते जाइए और लिखते जाइए, जितने बार भी आप लिख सकते हैं। इसी बहाने भगवान का नाम ले लेंगे। हनुमान जी राम जी का नाम लेने से प्रसन्न हो जाते हैं। तो प्रिय दर्शकों, ये बहुत महत्वपूर्ण वीडियो थी, इसे शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि जो आ, कर्क राशि के लोग हैं वो एक तो साढ़े साती से बहुत ज़्यादा प्रभावित है, और ढैया से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं। तो ये ढैया की जो पीड़ा सह रहे हैं, तो इससे थोड़ा राहत उनको मिलने वाली ये मालूम पड़ जाएगा, जिससे वो कुछ आगे अच्छा कर सकेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।